गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो हम लोग एरिया रिलेटेड टू सर्कल के थर्ड पार्ट की तरफ आ गए हैं और हमने पहले और दूसरे पार्ट में सारी चीज़ों के बारे में देखा और कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चन हमने सेक्टर के ऊपर किए। सेक्टर मतलब मैंने आपको बताया ही था कि आपके सेंटर से रेडियस और सरकमफेरेंस का पार्ट जो है वो आर्क लेंथ और एक थीटा से हम लोग आंसर निकालते हैं। और आपको दो चीज़ के बारे में मैंने जानकारी दी थी, जिसमें आर्क लेंथ आपकी pi r theta upon one eighty degree के बराबर होता है और आपका area pi r square theta upon three sixty degree के बराबर होता है। और आपको मैंने एक ये भी जानकारी दी थी A equal to half L R. तो आगे बढ़ने से पहले हम एक क्वेश्चन लेते हैं और उसके बाद फिर हम सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे। और क्वेश्चन आपके सामने कुछ ये है कि एक सर्कल है आपके पास, ये क्वेश्चन मैं कर रहा हूँ। एक सर्कल है आपके पास जिसका रेडियस पाँच सेंटीमीटर है और एक ए बी कॉर्ड है फाइव रूट थ्री की। तो आपको पता करना है कि सेक्टर ए ओ बी का एरिया क्या होगा। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, आपको समझ में आना चाहिए। इन्होंने बोला है कि आपके पास एक सर्कल है जिसका रेडियस आपको पाँच दे रखा है, ठीक है, और एक कॉर्ड है आपके पास ए बी जिसकी लेंथ आपको फाइव रूट थ्री दे रखी है, ठीक है, और आपसे पूछ रहा है कि सेक्टर ए ओ बी का एरिया क्या होगा, सेक्टर ए ओ बी का एरिया क्या होगा, ठीक है। यही क्वेश्चन है आपके पास, एक बार मैं फिर से देख लेता हूँ। हाँ, कुछ यही क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें सबसे पहले एक सेक्टर ए ओ बी बनाना पड़ेगा। तो हमने एक ए बी सेगमेंट आर्क लिया, ए बी, और इस ए बी आर्क को मैंने एक कॉर्ड ए बी बनाया और यहाँ पे मैंने ओ पॉइंट दे दिया। ध्यान से समझिएगा। और आपको बताना है ए ओ बी का एरिया, और ए ओ बी का एरिया क्या होता है, pi r square theta upon three sixty degree. हमें रेडियस पाँच दे रखी है, तो इसका मतलब हमें रेडियस का तो लेंथ पता चल गया पाँच। अब मुझे पता करना है थीटा, तो मैं थीटा कैसे पता करूं?
हमें एक चीज़ और दे रखी है, अगर आप ध्यान दें तो ए बी की वैल्यू फाइव रूट थ्री, तो इसका मतलब ये वाली पूरी वैल्यू कितनी दे रखी है, फाइव रूट थ्री, ठीक है। और अब हमें ये वाला एंगल पता करना है थीटा, जो हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो मैं अपनी सहूलियत के लिए एक काम करता हूँ, ज़रा आप समझिएगा इस चीज़ को। मैंने ये वाला ट्रायंगल बाहर निकाला जो मेरे पास था, और मैंने इस पूरे एंगल को टू थीटा मान लिया, और यहाँ से एक लाइन नीचे खींची परपेंडिकुलर। ये मुझे पाँच दिया है, ये मुझे पाँच दिया है, तो जो मेरे कॉर्ड की लेंथ होगी, अगर मेरी ये वाली साइड और ये वाली साइड बराबर है तो जो मेरा बेस होता है वो दो बराबर भागों में बढ़ जाता है। Five root three upon two और five root three upon two. कोई दिक्कत आपको? और जो ये टू थीटा मैं लिखा हूँ, ये एंगल आपका थीटा और थीटा हो जाता है, ठीक है। तो आपने अभी तक क्या सीखा? आपने ये सीखा कि अगर, अगर मुझे कोई एक ट्रायंगल दिया हो जिसमें मुझे दोनों लेंथ ये वाली बराबर हो और मेरे को यहाँ का एंगल थीटा दिया हो, तो मैं इसको दोनों को थीटा थीटा कर दूंगा और यहाँ पे परपेंडिकुलर खींच के जो नीचे की लेंथ है उसको आधा आधा कर दूंगा। Five root three upon two और five root three upon two. अब आप ध्यान दीजिए, अगर मैं आपका ध्यान ले जाऊं तो हम ओ ए बी और सी, तो मैं ट्रायंगल ओ ए किसी ए सी की तरफ आपका ध्यान ले जाना चाह रहा हूं और मैं आपको साइन थीटा की वैल्यू इसमें पूछ रहा हूँ ट्रायंगल ओ ए सी में। तो आप बोलेंगे साइन थीटा की वैल्यू होती है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो परपेंडिकुलर मेरे पास कितना है, five root three upon two, और मेरे पास हाइपोटेन्यूज कितना है, फाइव, तो फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, साइन थीटा की वैल्यू आ गई रूट थ्री बाय टू। तो इसका मतलब थीटा की वैल्यू कितनी होगी, अगर आपको ध्यान होगा तो साइन सिक्सटी की value root three by two होती है। तो इसका मतलब आपके इस थीटा की वैल्यू कितनी हो गई, साठ, तो इस थीटा की भी वैल्यू कितनी हो जाएगी, साठ। इसका मतलब आपको अब आपका आंसर आ जाना चाहिए। हमारा ये circle था, हमने यहाँ पे ये दो किया, ये पाँच दिया है, ये पाँच दिया है और ये फाइव रूट थ्री दिया था, और मैंने इस ट्रायंगल को सॉल्व कर कर ये वाली पूरी वैल्यू जो है वो मैंने एक सौ बीस निकाल ली।
और अगर आपको 120 पता चल गया तो अब आपके इस क्वेश्चन में कुछ रहा नहीं। आपके पास आर है पाँच और थीटा है आपके पास 120। तो ए ओ बी का ए ओ बी ए ओ जो आपका सेक्टर है ये वाला, इस सेक्टर का एरिया क्या निकलेगा, pi r square theta upon three sixty degree. कोई दिक्कत आपको? तो ये आपको ध्यान रखना है कि आपके, और एक चीज़ मैं और बताता हूँ, अगर सेंटर से आप अपने डायमीटर पर या अपने कॉर्ड पर कोई भी परपेंडिकुलर खींचते हैं तो ये उस कॉर्ड को बराबर भागों में बांट देता है। तो कुछ यही चीज़ यहाँ पे करी गई थी। अगर ये दोनों रेडियस है मेरा, तो नीचे वाले कॉर्ड की लेंथ जो है वो दो बराबर भागों में बट जाएगी, और जैसे ही वो दो बराबर भागों में बटेगी तो आप थीटा निकाल लेंगे इस एक्स और इस आर की मदद से। अब क्योंकि मुझे दोनों थीटा चाहिए तो इसीलिए मेरे को टू थीटा लेना होगा और फिर मेरा ये सेक्टर बनेगा। आई बात मेरी समझ में? आइए अगले क्वेश्चन पे आपको और अच्छे से समझ में आएगा। इन्होंने बोला है कि आपको एक सर्कुलर रिम दी गई है, एक सर्कुलर रिम दी गई है आपको, और इसके ऊपर आपने पट्टा लगा रखा है। ए से बी तक पहुँचने के बाद इस पट्टे को खींचकर पी की पॉइंट पे जोड़ दिया गया और सेंटर से उसकी दूरी दस बता दी गई। ठीक है, आपने एक सर्कल के ऊपर एक पट्टा लगाया हुआ है और उस पट्टे को आपने खींचकर पी तक बढ़ा दिया जिसकी सेंटर से दूरी दस है। क्वेश्चन एक बार फिर से देख लीजिए क्या है। An elastic belt is placed around the rim of a pulley of radius पाँच सेंटीमीटर। पाँच सेंटीमीटर का एक आपके पास रिम है और उसके ऊपर आपने बेल्ट लगाई है और उस बेल्ट को one point on the belt is directly away from the centre O of the pulley until it is at P. और एक पॉइंट जो है सेंटर से उस रिम का या उस इलास्टिक बेल्ट का पी तक खींचा गया है जो दस सेंटीमीटर की दूरी पे है। तो आपको पूछ रहा है find the length of the belt that is contact with the rim. आपकी रिम के साथ जो बेल्ट कॉन्टैक्ट में है उसकी लेंथ पता करिए और शेडेड एरिया की लेंथ पता करिए। ठीक है, तो पाँच पाँच दस है। आइए हम लोग इस क्वेश्चन को देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। आपको ये सर्कल दिया गया है, ध्यान से समझिएगा। ये पॉइंट दिया गया है और यहाँ से ये लेंथ कुछ ऐसे करके बनी हुई है। ठीक है, और ये हमें पाँच और पाँच दिया गया है और ये वाली पूरी लेंथ हमें कितनी दे दी गई है, दस। अब मुझसे पूछा क्या क्या गया है पहले ये समझिए आप।
सबसे पहली चीज़ जो मुझसे पूछी गई है वो पूछी गई है कि ये जो मैंने हरी लाइन खींची है इसका एरिया कितना होगा। और जो दूसरी चीज़ पूछी गई है वो पूछी गई है कि आपके रिम का लेंथ कितना होगा जो बेल्ट पे है। जो ये नीली लाइन मैंने खींची है इसकी आपको लेंथ पता करनी है। ठीक है, ये दो चीज़ आपको पता करनी है। कोई दिक्कत? देखिए इन सारी क्वेश्चनों को करने के लिए सबसे पहली चीज़ जो मुझे चाहिए होगी वो चाहिए होगी ये वाला थीटा और ये वाली लेंथ। ठीक है, कोई दिक्कत आपको? तो देखिए मैं आपके सामने क्या कर रहा हूँ। आप इस ट्रायंगल को याद रखिए पाँच दस वाले, मैं इसी ट्रायंगल को सबसे पहले सॉल्व करूँगा। तो कुछ हमें ये दिया गया था, यहाँ पे परपेंडिकुलर था, ये पाँच था, ये दस था, और कुछ यहाँ पे भी आपका ये पाँच था और ऐसे करके था। ठीक है, और ये परपेंडिकुलर। अब देखिए आप, मैंने क्या किया, यहाँ पे एक थीटा लगा दिया। ठीक है, और मुझे मालूम है कि नीचे भी मेरा पाँच दस पाँच दस है, आर एच एस थ्योरम से ये वाला भी थीटा ही होगा। अब देखिए आप, इस थीटा के लिए, इस थीटा के लिए हमारे पास 90 के सामने वाला 10 हो गया हाइपोटेन्यूस, 90 के सामने वाला 10 हो गया हाइपोटेन्यूस। ठीक है, और ये वाली लेंथ हो गई परपेंडिकुलर और ये वाली लेंथ हो गई बेस इस थीटा के लिए। ये चीज़ें आप ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ रखे हैं, इसीलिए मुझे इसको मैं बताने की वो ज़रूरत नहीं है। तो हमने क्या किया, हमने पाँच और परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर और बेस, इन दोनों की मदद किससे मिलेगी, टेन से। तो आप लिखेंगे टेन थीटा इक्वल टू, या मुझे, मेरे को हाइपोटेन्यूस पता है दस और बेस पता है मुझे पाँच, और बेस और हाइपोटेन्यूस के बीच में कौन रिलेशन देता है, कॉस। तो मैं लिखूंगा cos theta equal to base upon hypotenuse. और मेरे कॉस थीटा की वैल्यू कितनी आएगी, मेरा बेस क्या है पाँच और मेरा हाइपोटेन्यूस कितना है दस, पाँच बटा दस होता है एक बटा दो, और एक बटा दो किसकी वैल्यू होती है, कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है एक बटा दो। तो इसका मतलब आपके इस थीटा की वैल्यू कितनी आ गई, साठ। तो इस थीटा की भी वैल्यू कितनी आ जाएगी, साठ। कोई दिक्कत? अब मुझे ये साठ पता चल गया तो मैं अब परपेंडिकुलर भी निकाल लेता हूँ अपनी सहूलियत के लिए। और परपेंडिकुलर निकालने के लिए मेरे को मालूम है कि परपेंडिकुलर और बेस में कौन रिलेशन देता है, tan, tan theta. Tan sixty की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री। परपेंडिकुलर कितना है मुझे पता नहीं, और बेस कितना है मेरे पास पाँच, तो परपेंडिकुलर की लेंथ कितनी आ गई फाइव रूट थ्री, और ये भी आ गया आपका फाइव रूट थ्री। कोई दिक्कत? तो आपका जो वो डायग्राम था उसमें देखिए आपको क्या-क्या चीज़ पता चल गई। ये पाँच पता चल गया, ये पाँच पता चल गया, ये दस पता चल गया, ये पूरा एंगल पता चल गया आपको साठ और साठ, और ये लेंथ पता चल गई फाइव रूट थ्री, और ये लेंथ पता चल गई फाइव रूट थ्री। यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई? अब देखिए आप, ये हो गया ओ ए बी सी। अगर मुझे ये लाल कलर का जो रीजन है इसका एरिया मुझे निकालना है तो मैं क्वाड्रिलेटरल, ध्यान से समझिएगा, क्वाड्रिलेटरल ओ बी सी ए का एरिया निकाल कर, ओ बी सी ए का एरिया निकाल कर उसमें से एरिया ओ ए बी को माइनस कर दूं तो मेरा आंसर आ जाएगा। देखिए ओ ए बी आपका ये रहा और ओ ए डी सी आपका पूरा ये रहा। अब बात आती है कि ओ बी सी ए का हम क्वाड्रिलेटरल का एरिया कैसे निकालें। तो आपको इसके अंदर दो ट्रायंगल दिख रहे हैं और दोनों राइट एंगल ट्रायंगल हैं, तो इसका मतलब मेरा इसका आंसर क्या आ जाएगा। देखिए triangle O A C, O B C A के एरिया के लिए मैं ट्रायंगल ओ ए सी और ट्रायंगल ओ बी सी लूँगा। ओ ए सी का एरिया कितना होगा, half into five into five root three, और ओ बी सी का एरिया कितना होगा, half into five into five root three, और दोनों हाफ हाफ आपस में मिल जाएंगे तो आपके quadrilateral O B C A का एरिया आ जाएगा twenty five root three, twenty five root three. अब आइए आप ओ ए बी के एरिया पे, तो आप देख रहे हैं ओ ए बी मेरा एक सेक्टर है और सेक्टर के एरिया के लिए मेरा ये एंगल 120 है, मतलब मुझे थीटा पता है 120 और रेडियस पता है मुझे 5, तो मैं ओ ए बी का एरिया आराम से निकाल सकता हूँ। जो भी आपका ओ ए बी आएगा उसको आप ट्वेंटी फाइव रूट थ्री में से घटा देंगे, आपको आपका आंसर मिल जाएगा। कुल मिला के बात यह है, ये आपसे पूछना ये चाह रहा है कि अगर आपको इस टाइप के डायग्राम मिले तो आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि ऊपर वाला ट्रायंगल और नीचे वाले ट्रायंगल ये दोनों राइट एंगल ट्रायंगल हैं, और इस पाँच और इस दस की मदद से आप ट्रिग्नोमेट्री इस्तेमाल करके ये थीटा और ये थीटा निकाल लेंगे। उसके बाद <clears throat> आपका काम ये है <clears throat> कि आप ट्रायंगल ओ ए बी का इस सेक्टर का एरिया निकालेंगे।
और क्वाड्रिलेटरल का एरिया निकालेंगे और क्वाड्रिलेटरल में से इस सेक्टर को माइनस कर देंगे। जैसे ही माइनस करेंगे आपके इस पूरे की लेंथ आ जाएगी जो डायग्राम में पूछा गया। अब आते हैं हम लोग रिम के ऊपर जो लेंथ लगी हुई है उसका सरकमफेरेंस निकालने के लिए। ध्यान से समझिएगा, कुछ ये हमें दिया गया है, ये पाँच है, ये पाँच है, ये एक सौ बीस है, ठीक है। मैं बोल रहा हूँ अगर मुझे, मैं हरे कलर से बना रहा हूँ, अगर मुझे इसकी लेंथ चाहिए, ठीक है, ए सी बी की लेंथ अगर मुझे चाहिए तो मैं ये कर सकता हूँ कि पूरे circle की लेंथ जो है टू पाई आर, उसमें से मैं ए बी की लेंथ माइनस कर दूँ। अगर पूरे circle में से मैं ये ए बी की लेंथ माइनस कर दूंगा तो मेरा आंसर आ जाएगा। और ए बी मेरा क्या है, ए बी मेरा आर्क लेंथ है जो मैं आपको बताया हूँ। इस प्रकार के डायग्राम में जहाँ ये रेडियस ये रेडियस रहता है, आपकी ये होती है आर्क लेंथ। और आर्क लेंथ आपका कैसे निकलेगा, pi r theta upon one eighty degree से। आर की वैल्यू आपको पता है पाँच और थीटा की वैल्यू पता है आपको एक सौ बीस। आराम से इसमें रखिए, ये वाला आंसर निकालिए, टू पाई आर में से घटा दीजिए, यहाँ पे भी आर आपका पाँच है, तो आपको ए सी बी की लेंथ मिल जाएगी। कोई दिक्कत? बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये, आप इसको समझ गए। आगे चलिए, आगे आगे हम आते हैं सेगमेंट पे, और सेगमेंट की मैं आपको सारी चीज़ें बता चुका हूँ कि कैसे फॉर्मूले निकले हैं और कैसे क्या हुआ है। लास्ट बार आप सेगमेंट को समझिए। सेगमेंट होता है जब कॉर्ड और आर्क से आपका कोई रीजन बने। ये हो गया आपका सेगमेंट, इसको कहते हैं हम सेगमेंट। और सेगमेंट जो है इसका जो ये मेजर पार्ट है इसे हम लोग कहते हैं मेजर सेगमेंट, और जो ये छोटा वाला पार्ट है इसे हम कहते हैं माइनर सेगमेंट। यही चीज़ कुछ सेक्टर में भी चलती है। ये हो गया आपका माइनर सेक्टर और ये हो गया आपका मेजर सेक्टर। सेक्टर हमेशा रेडियस और आर्क से बनता है और सेगमेंट हमेशा कॉर्ड और आर्क से बनता है, ठीक है। तो आपको ऐसे क्वेश्चनों में जहाँ पे इस टाइप की चीज़ें आएँ, आप डायरेक्ट ध्यान रखिए, आपको एक ये थीटा पता होना चाहिए, एक ये आर पता होना चाहिए। अब देखिए जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आपको निकालनी है ए सी बी ए का एरिया। एक आपको निकालना है ए सी बी ए का एरिया और एक आपको निकालना है ए एम बी ए का एरिया।
अगर मुझे ए सी बी ए का एरिया निकालना है तो मैं एक काम कर सकता हूँ, मैं इस सेक्टर का एरिया निकाल लूँ पहले और इस सेक्टर के एरिया में से ये ट्रायंगल का एरिया माइनस कर दूँ। तो सेक्टर का एरिया क्या होगा, pi r square theta upon three sixty degree minus triangle का एरिया मैंने आपको क्या बताया था, half r square sine theta. तो इसका मतलब आपके कोई भी CIRCLE हो और यहाँ पे ऐसे खींचा हो तो आपके इस सेक्टर का एरिया क्या होगा, pi r square theta upon three sixty degree minus half r square sine theta. कोई भी ट्रायंगल जिसकी एक साइड ए हो और एक साइड बी हो और बीच में थीटा हो, इसका एरिया होता है half A B sine theta. और कुछ यही चीज़ आपके यहाँ पे भी लगती है। अगर ये आर हो और ये आर हो और ये थीटा हो तो ए बी मतलब R into R, R square और साइन थीटा। ठीक है, तो आप ट्रायंगल का एरिया और सेक्टर का एरिया, सेक्टर आपका क्या होता है मैं आपको कई बार बता रखा हूँ। ये होता है सेक्टर जब आपके रेडियस, रेडियस और थीटा से चीज़ें बनती हैं। जैसे ही आपने इसके अंदर एक लाइन खींची तो ये आपका हो गया सेगमेंट, और सेगमेंट के एरिया के लिए आपने पूरे सेक्टर का एरिया निकाला pi r square theta upon three sixty से, और फिर उसमें से ये ट्रायंगल का एरिया आपने माइनस कर दिया। तो ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, minus half r square sine theta. ठीक है, आइए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, आपको अच्छे से समझ में आएगा। इन्होंने बोला है कि एक CIRCLE है 21 सेंटीमीटर का और वो 60 डिग्री से 60 का कोण बनाता है, तो आपको आर्क की लेंथ पता करनी है, एरिया ऑफ सेक्टर पता करना है और एरिया ऑफ सेगमेंट पता करना है। तो ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से बहुत ही आसान है, अगर आप इसे ध्यान से देखें तो। आपको एक CIRCLE दिया गया है, ठीक है, CIRCLE की रेडियस आपको दे दी गई है 21 और थीटा भी दे दिया गया है आपको 60, ठीक है, और ये दे दिया है ओ ए बी सी। अब इसमें देखिए आपसे क्या-क्या पूछ रहा है। सबसे पहले तो ये पूछ रहा है ए बी की आर्क लेंथ क्या होगी, पहला। दूसरा आपसे पूछ रहा है सेक्टर ओ ए बी ओ का एरिया क्या होगा, ओ ए बी ओ का एरिया क्या होगा। और तीसरा segment ए सी बी ए का एरिया क्या होगा। ये तीन चीज़ आपसे इस क्वेश्चन में पूछ रहा है और दे रखा है। तो मेरे ख्याल से हमें इस क्वेश्चन में आर की वैल्यू पता है कितनी, 21, और थीटा भी हमें पता है कितना, 60, और यही दो चीज़ की ज़रूरत हमें पड़ती है। ए बी आर्क लेंथ है तो इसमें हम क्या लगाएंगे, pi r theta upon one eighty degree. Are की वैल्यू 21 पुट कर दीजिए, थीटा की वैल्यू 60, आपका आंसर आ जाएगा। सेक्टर ओ ए बी ओ का एरिया निकालने के लिए मुझे मालूम है क्या इस्तेमाल करना होगा, pi r square theta upon three sixty degree, तो मेरे ओ ए बी ओ का एरिया आ जाएगा। ठीक है, अब सेगमेंट ए सी बी ए का एरिया निकालने के लिए मेरे जो सेक्टर का एरिया निकला है, सेक्टर का एरिया क्या निकला, ये ए सी ओ ए बी ओ का एरिया आपने निकाल लिया। अब इसमें से आप ये वाली चीज़ माइनस करेंगे जो ट्रायंगल का एरिया होगा। जब ट्रायंगल का एरिया आप माइनस कर देंगे तो आपके सेगमेंट का एरिया आपके पास आ जाएगा। और ट्रायंगल का एरिया इसमें क्या होगा, तो हमें मालूम है 21 और 21 के बीच में 60 दिया गया है। तो इसका मतलब अगर मेरी ये चीज़ इस तरीके से है, ये 21 और ये 21 और ये थीटा मेरे को 60 दिया गया है और मुझसे इसका एरिया पूछ रहा है, तो मैं करूँगा पाई इंटू ट्वेंटी वन का square into sixty upon three sixty degree. ये हो गया मेरा pi r square theta upon three sixty degree minus, अब ट्रायंगल का एरिया मैंने क्या बताया था, हाफ रेडियस मेरा कितना है 21, आर स्क्वायर और साइन 60 की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री बाय टू। देखिए आप इसको सॉल्व करेंगे आपको सेगमेंट का एरिया पता चल जाएगा। ठीक है, और क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त हमेशा ध्यान रखिए कि कोई भी क्वेश्चन पहले ही वैल्यू नहीं लगाना है। अगर आप पहले ही वैल्यू लगाने लगेंगे तो आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो ऐसे क्वेश्चनों में हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि कौन-कौन सी चीज़ कॉमन है। देखिए आर स्क्वायर आपका कॉमन है, तो आपका पहले वाले में क्या बचेगा, pi theta upon three sixty degree, और दूसरे वाले में क्या बचेगा, हाफ साइन थीटा। अब आप देखिए थीटा की वैल्यू हमें 60 दे रखी है, तो ये हो गया pi by six minus sine theta की वैल्यू, साइन सिक्सटी की value root three by two होती है, तो ये हो गया रूट थ्री बाय फोर, और आर की वैल्यू 21 दे रखी है, तो ये हो गया 21 गुणे इक्कीस। इस तरीके से आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, आपका आसानी से निकलेगा। यहाँ पे पाई की वैल्यू आपको twenty two by seven put करेंगे, उसके बाद एलसीएम निकालेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन फॉर्मूला वो देखेगा कि आपने कौन सा फॉर्मूला लगाया है।
ठीक है, किसी भी ट्रायंगल का एरिया आपको निकालना हो तो आपको उसके दोनों तरह, दोनों तरफ की साइड पता होनी चाहिए जिसकी लेंथ, मान लीजिए ये तीन दिया है और ये सात दिया है और इसके बीच में ये एंगल दिया है साठ और आपसे पूछ रहा है इसका एरिया निकालो, तो आपको मालूम है half into three into seven into sine sixty, क्योंकि मैंने आपको बताया था half A B sine theta हमारा होता है। जब ये दोनों बराबर हो जाते हैं तब ये हो जाता है half R square sine theta. ठीक है, आगे देखिए जो हम लोगों के पास है वो कुछ ये है। देखिए ध्यान से समझिएगा क्वेश्चन क्या है, आपको पहले क्वेश्चन समझ में आना चाहिए। एक डायग्राम है जिसमें दो आर्क हैं ए और बी, और वो देखिए आपको यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, ये रहा ए और ये रहा बी। ठीक है, arc A is the part of the circle with radius O P. जो ए है वो ओ पी वाले से बना हुआ एक सेक्टर है, ओ पी उसका रेडियस है, उससे आपका ओ ए बना है। ठीक है, और जो आर्क बी है वो सेंटर एम से बना है सेमी सर्कल, सेंटर एम से बना है सेमी सर्कल, मतलब रेडियस पी एम है और एम मिड पॉइंट है। तो आपको पता करना है कि दोनों से जो एरिया इनक्लोज्ड हो रहा है उसका क्या वैल्यू होगा। ध्यान से समझिएगा क्वेश्चन। ये आपके पास डायग्राम है, ये डायग्राम आपको दे रखा है और आपको कुछ इसका एरिया निकालना है। ठीक है, ये लाल कलर का जो है इसका एरिया आपको निकालना है। अब इसका एरिया आप निकालेंगे कैसे, आपको एक चीज़ ये पता है कि मेरा क्यू बी पी जो मेरे बी कॉर्ड से बना है इसका ये मिड पॉइंट है और ये दोनों लेंथ मेरी पाँच पाँच दे रखी है। ठीक है, और दूसरा मुझे ये पता है ये वाला ट्रायंगल का ये वाला सेक्टर जिसका मुझे ये थीटा और ये थीटा दे रखा है। अब देखिए सबसे पहला काम तो मेरा ये है कि मुझे थीटा पता करना है, तो मैंने ये वाला ट्रायंगल पकड़ लिया। देखिए ध्यान से समझिएगा, मैंने ये वाला ट्रायंगल पकड़ लिया और इस थीटा के सामने ये वाली साइड हो गई परपेंडिकुलर और नब्बे के सामने ये वाली साइड हो गई हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज कौन देता है? साइन। तो इसका मतलब साइन थीटा की वैल्यू कितनी हो गई? पाँच बटा दस। तो थीटा की वैल्यू कितनी आ गई? वन बाई टू किसकी वैल्यू होती है? थर्टी की। तो आपके इस थीटा की वैल्यू कितनी आ गई? थर्टी। कोई दिक्कत?
तो आपका ये डायग्राम अब किसमें बदल गया, देखिए ये भी तीस हो गया और ये भी तीस हो गया, मतलब पूरा एंगल मेरे पास कितने का हो गया, साठ का। पूरा एंगल आपके पास कितने का हो गया, साठ का। अब देखिए आप, आपको निकालना है, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले मैं इसका एरिया निकालूंगा और इसका एरिया निकालने के लिए मुझे करना क्या होगा, मैं सबसे पहले इस पूरे सेक्टर का एरिया निकालूंगा और इस सेक्टर के एरिया में से इस ट्रायंगल के एरिया को माइनस कर दूंगा, क्योंकि ये मेरा सेगमेंट है और सेगमेंट मुझे निकालने आता है। कैसे निकलेगा देखिए आप, आप इस डायग्राम को अगर बहुत ध्यान से देखेंगे तो ये डायग्राम आपका कुछ ये है, ये दस है, ये दस है, ये आपको ऐसे करके दिया है और आपको कुछ ये आंसर निकालना है और ये आपको साठ दिया हुआ है। तो आप करेंगे क्या, सबसे पहले ओ ए, ओ ए सी बी ओ का एरिया निकाल लीजिए पूरा। वो किससे निकलेगा, pi r square theta upon three sixty degree से, और आर की वैल्यू आपको दस दे रखी है, थीटा की वैल्यू साठ। आपका pi r square theta upon three sixty degree से पूरे ओ ए सी बी ओ की लेंथ निकल गई। अब आप बताइए ट्रायंगल ओ ए बी का एरिया क्या होगा। तो ट्रायंगल ओ ए बी का एरिया में ये दस दिया है, ये दस दिया है और ये साठ दिया है, तो मेरा हो गया half into ten square into sine sixty, half r square sine theta. तो आपके इस ट्रायंगल का एरिया आपका निकल गया और पूरे का एरिया आपने निकाल लिया। पूरे के एरिया में से ये ट्रायंगल का एरिया आप माइनस कर देंगे तो आपके इसका आंसर आ जाएगा। आया मेरा बात समझ में? तो इसका मतलब आपने, आपने कुछ इसकी वैल्यू निकाल ली, इस वाले की। कैसे निकाली? आपने ओ क्यू पी, आपने, आपने क्या किया, आपने ओ क्यू पी ए का सेक्टर का एरिया निकाला, ओ क्यू पी ओ का सेक्टर का एरिया निकाला और उसमें से ट्रायंगल ओ क्यू पी का एरिया माइनस कर दिया, तो आपको क्या मिल गया, आपको मिल गया ओ पी ए क्यू का एरिया। देखिए ओ पी ए क्यू का एरिया ये रहा, इसका एरिया आपने निकाल लिया। और दोनों क्या हैं, ओ क्यू पी ए मैंने आपको बता दिया सेक्टर है, pi r square theta upon three sixty degree, r की वैल्यू आपकी दस, थीटा की वैल्यू साठ, क्योंकि ये पूरी वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, साठ, ठीक। और इसमें से मैंने ओ क्यू पी का ट्रायंगल का एरिया माइनस कर दिया तो half r square sine theta, theta की वैल्यू साठ, आर की वैल्यू दस, आपके इसका एरिया आ गया। अब देखिए आप दूसरी चीज़, अब मैं ले रहा हूँ ये वाला सेमी CIRCLE, क्योंकि उसने बोला है कि ओ एम मेरा सेंटीमीटर है तो ये मेरा सेंटर होगा और इस सेंटर से ये वाला मेरा एक सेमी CIRCLE हो गया। तो सेमी CIRCLE की रेडियस मुझे दे रखी है पाँच, सेमी CIRCLE की रेडियस मुझे दे रखी है पाँच, तो मेरे इस पूरे का एरिया कितना हो जाएगा, pi r square by two. और आप pi r square by two करेंगे तो आपको इस पूरे का एरिया पता चल जाएगा कितना हो जाएगा, फाइव फाइव जा twenty five by pi by two. इस twenty five pi by two में से ये जो आपको twenty five pi by two मिला है, इसमें से आप क्या माइनस कर देंगे, ये वाला जो आपने निकाला था पीछे, ये वाला आप माइनस कर देंगे तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा। देखिए कुछ यही चीज़ें किया होगा। पी ओ क्यू की वैल्यू इनकी आ गई पूरी साठ। उसके बाद इसने ए टू निकाला जो कॉर्ड पी क्यू से बन रहा है, और उसमें इन्होंने वही क्वेश्चन वही किया, pi r square theta upon three sixty degree, जिससे इनका ये आया, और फिर twenty five pi by two में से उसको माइनस कर दिया, आपका एरिया आ गया। ठीक है, कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं। आगे आइए, आगे ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, find the difference of the area of the segment of a circle form by a chord of length पाँच centimetre and extending ninety degree. Find the difference of the area of two segment of a circle form of chord of length पाँच सेंटीमीटर। शाबाश, अच्छा क्वेश्चन है ये। देखिए इन्होंने बोला है आपको कि आपको एक CIRCLE दे रखा है और इस CIRCLE में एक कॉर्ड की लेंथ आपको पाँच दे रखी है और आपको कुछ भी नहीं दिया है, और आपसे बोल रहा है दोनों सेगमेंट का डिफरेंस कितना होगा। ठीक है, तो पहले तो हम देखें कि सेगमेंट कौन सा है। तो माइनर सेगमेंट मेरे पास कौन सा है, ए एम बी ए, ये है मेरे पास माइनर सेगमेंट, और ए सी बी ए मेरे पास है मेजर सेगमेंट। सेगमेंट हमेशा कॉर्ड से बनते हैं, ये ध्यान रखना है। तो आपको मेजर सेगमेंट और माइनर सेगमेंट के बीच में डिफरेंस बताना है। ठीक है, तो मैं आपको मेजर सेगमेंट निकालता हूँ पहले। देखिए ये हमारा ए बी है और ये ओ है, तो पहले हम इस ट्रायंगल पे ही जाते हैं और मैंने यहाँ से एक परपेंडिकुलर खींचा। ये वाली रेडियस are होगी और जो नीचे मेरे को पाँच लेंथ दी है वो आधे आधे में बढ़ जाएगी। ठीक है, और ये वाला एंगल मुझे नब्बे दे रखा है। ठीक है, क्वेश्चन आप ध्यान से देख लीजिए एक बार।
तो आपको सेगमेंट के बीच के माइनस बताना है और वो कैसे बताना है वो बस आप समझिए ताकि आपके डाउट सारे क्लियर हो जाएं। सेंटर से ये दोनों मेरा आर हो गया, ये मेरा नब्बे हो गया और ये वाली लेंथ मुझे दे रखी है पाँच। तो मेरे ख्याल से ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो five square equal to R square plus R square आपके पास हो जाएगा पाइथागोरस थ्योरम। तो आपकी वैल्यू आ जाएगी twenty five equal to two R square. तो आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेंटी फाइव बाय टू। और ट्वेंटी फाइव बाई टू को आप रूट निकालेंगे तो आर की वैल्यू आपको कितनी मिल जाएगी, five upon root two. R की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव अपॉन रूट टू। देखिए अब आपका क्वेश्चन हो जाना चाहिए मेरे ख्याल से। आपको ये circle दिया, आपने ये दोनों लेंथ निकाल ली, फाइव अपॉन रूट टू और फाइव अपॉन रूट टू। ये आपको नब्बे दे रखा है और ये लेंथ आपको ए बी दे रखी है। अब मुझे इसका एरिया निकालना है, तो सबसे पहले तो मैं सेक्टर का एरिया निकालूंगा। पूरे सेक्टर का एरिया कितना होगा, सेक्टर क्या है मेरे पास, O A M B O. O A M B O का एरिया क्या हो गया, पाई आर स्क्वायर, थीटा नब्बे है, नीचे तीन सौ साठ होता है, नब्बे को तीन सौ साठ से भाग देंगे तो pi r square by four आपको मिल जाएगा। माइनस हाफ ट्रायंगल का एरिया, ओ ए बी का area, O A M B O में से अगर मैं ओ ए बी घटाऊंगा तो मुझे ए एम बी ए का एरिया मिल जाएगा। तो ओ ए बी ट्रायंगल का एरिया कितना होगा, half r square sine theta. ठीक है, आर की वैल्यू आपको पता है five upon root two, theta की वैल्यू आपको पता है नब्बे। मेरे ख्याल से आप इसको आराम से अब निकाल देंगे। साइन नाइन्टी की वैल्यू वन होती है तो ये पूरा ख़त्म ही हो जाएगा, आपके पास कुछ यही बचेगा। और आप इसे सॉल्व करेंगे आपको ए एम बी ए का एरिया पता चल जाएगा। आर की वैल्यू बस आपको फाइव अपॉन रूट टू इसमें पुट करनी है। ठीक है, यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई। अब देखिए आप, तो आपके ए एम बी ए का एरिया निकल कर आ गया। किससे निकल के आया, pi r square theta upon three sixty degree minus half r square sine theta से, और आर की वैल्यू मेरे को फाइव अपॉन रूट टू पता है। अब मुझसे कोई पूछे ए सी बी ए का एरिया क्या होगा, ए एम बी ए का एरिया तो आपने निकाल लिया, थीटा की वैल्यू आपको नब्बे दे रखी है और आर की value five by root two आपने पुट किया और ए एम बी ए का एरिया निकाल लिया। ए सी बी ए का एरिया क्या होगा, तो आप देख रहे हैं अगर मेरे पास ये वाला एरिया पता है, तो मैं पूरे बड़े वाले circle में से अगर ये वाला एरिया घटा दूं तो मेरे इस, इस वाले का एरिया निकल आएगा ए सी बी ए का। तो हमारा जो इसका आंसर आया होगा उसको हम पाई आर स्क्वायर में से ए एम बी ए के एरिया को हम लोग माइनस कर देंगे, क्योंकि पूरे circle का एरिया कितना होता है, पाई आर स्क्वायर. कोई दिक्कत आपको यहाँ तक किसी भी चीज़ में? तो मैंने आपको ये चीज़ पहले ही बताई थी कि अगर circle हो और ये ए बी दिया हो और ये ओ दिया हो और ये एम दिया हो और ये सी दिया हो, तो ए एम बी ए के एरिया के लिए हम लोग area of sector O A M B O में से area of triangle O A B minus कर देंगे तो हमारा ए एम बी ए का एरिया आ जाएगा। और ए सी बी ए के एरिया के लिए हम लोग पाई आर स्क्वायर में से ए एम बी ए का एरिया माइनस कर देंगे तो हमारा ए सी बी ए का एरिया आ जाएगा। तो इसमें आपको ये समझ में आना चाहिए, ये आपका माइनर सेगमेंट है और ये आपका मेजर सेगमेंट, ठीक है। ए सी बी ए आपका मेजर सेगमेंट है और माइनर सेगमेंट, दोनों का जो आंसर आएगा उसको माइनस करेंगे, आपको आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं, आगे आइए। अब देखिए ये क्वेश्चन दिया है आपको, शेडेड रीजन का एरिया निकालना है। आपको एक रेक्टेंगल दिया है इक्कीस सत्तर बावन का और उसके अंदर इक्कीस सेंटीमीटर का एक छोटा सा आर्क दे दिया है। तो हमें अगर मैं पूरे अगर मैं पूरे ओ ए बी सी का एरिया आपसे पूछूं तो आप क्या बोलोगे, सत्तर गुणे बावन लेंथ इंटू ब्रेड्थ। अगर मैं आपसे पूछूं ओ क्यू पी का एरिया क्या होगा तो आप बोलोगे सर ये एक सेक्टर है और सेक्टर की हमें थीटा पता है, हमें कितना है नब्बे, क्योंकि रेक्टेंगल के हर एंगल नब्बे के होते हैं और रेडियस हमें दे रखा है इक्कीस। तो मेरे इस वाले का एरिया क्या हो जाएगा, pi into twenty one square, pi r square, theta कितना दे दिया नब्बे भागे तीन सौ साठ, तो आपका आ जाएगा pi into twenty one square upon four. ये आ गया आपका किसका एरिया, इस चीज़ का एरिया आ गया आपके पास, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप सारी चीज़ें निकाल लेंगे। अगर आपसे इसका एरिया पूछता, ये जो बचा वाला है, तो आप सत्तर गुणे बावन में से Pi into twenty one square upon four जो आपका आया है उसको घटा देंगे तो आपका ये वाले रीजन का एरिया आ जाएगा। ठीक है, आगे क्वेश्चन पे आइए। अब देखिए चार छोटे-छोटे सेक्टर दिए हैं, तो हर सेक्टर का एरिया निकालने से अच्छा है कि आप क्या करेंगे, आप देख रहे हैं कि इसका भी रेडियस चौदह है और थीटा नब्बे है, क्योंकि स्क्वायर है तो सारे एंगल नब्बे के ही होंगे। इस वाले में भी आर चौदह है, थीटा नब्बे है, इस वाले में भी आर चौदह है, थीटा नब्बे है, और इस वाले में भी यही है। तो आपको चार बार आर चौदह और थीटा नब्बे मिल रहा है, तो मैं सीधे ये ना कर दूं फोर इंटू, अब ये मेरा एक सेक्टर है और सेक्टर मुझे मालूम है कुछ इसी टाइप से बनता है, तो मेरे इन चारों का, इसका, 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 इसका मिला के एरिया कितना आ गया, four into pi r square, theta कितना दिया है नब्बे भागे तीन सौ साठ, नब्बे से ये कट गया चार, चार से चार कट गया, तो पाई इंटू फोर्टीन स्क्वायर आपके इन चारों कोनों का आ गया। अब मुझसे अगर वो पूछेगा, मुझसे अगर वो पूछेगा कि इसका एरिया क्या होगा जो ये बचा वाला है, तो मैं क्या करूँगा, मैं स्क्वायर का एरिया हंड्रेड इंटू हंड्रेड, स्क्वायर का पूरा एरिया निकाल लिया मैंने, पूरा एरिया क्या हो गया, पूरा एरिया हो गया मेरा ये वाला, और इसमें से मैं ये वाली चीज़, ये वाली चीज़, ये वाली चीज़ और ये वाली चीज़ अगर माइनस कर दूंगा तो मेरे बचे वाले का एरिया आ जाएगा। और इन चारों का मैंने क्या निकाला था, पाई आर स्क्वायर, तो पाई इंटू फोर्टीन स्क्वायर जो आपने किया ये आ गया आपका चारों का, और हंड्रेड स्क्वायर में से जब आप पाई इंटू फोर्टीन स्क्वायर को घटाएंगे तो आपको इस बचे वाले का एरिया मिल जाएगा। ठीक है, आगे आइए। अगला क्वेश्चन आपको दिया है, एक स्क्वायर है और उसका एरिया जो है वो आपको दे रखा है सात सौ चौरासी। ठीक है, और इसके अंदर चार सर्कल लगे हैं एक दूसरे को टच करते हुए, तो आपको इन चारों सर्कल को हटाकर जो स्क्वायर में एरिया बचा है या जो हमने शेडेड रीजन नहीं किया है ग्रे कलर का, उसका एरिया क्या होगा। तो सबसे पहले तो मैं ये जो स्क्वायर का एरिया निकला है इससे पहले मैं लेंथ निकाल लेता हूँ। तो मुझे मालूम है स्क्वायर का एरिया क्या होता है, साइड स्क्वायर इक्वल टू सात सौ चौरासी। तो मेरे साइड की लेंथ कितनी आ गई, सेवन एटी फोर किसका स्क्वायर है? अट्ठाईस का, तो ये हो गया अट्ठाईस। ठीक, कोई दिक्कत? तो इसका मतलब आपके स्क्वायर की लेंथ, आपके स्क्वायर की लेंथ कितनी है? अट्ठाईस, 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 अट्ठाईस। ठीक, अब देखिए आप, मैं देख रहा हूँ कि चारों आइडेंटिकल CIRCLE उसने बोला है, और अगर मैं ध्यान दूँ तो अगर मैं यहाँ पे लाइन खींचूंगा तो ये आर, ये आर, ये आर, ये आर, हमें चार आर मिल रहे हैं, चार आर हमें मिल रहे हैं। तो इसका मतलब फोर आर, ये पूरा फोर आर जो है इस अट्ठाईस के बराबर होगा। तो आर की वैल्यू कितनी मिल गई हमें? सात। अब आपका काम मेरे ख्याल से हो गया। देखिए कैसे, आपको पूरे स्क्वायर का एरिया पता है, ए बी सी डी का पूरा एरिया पता है सात सौ चौरासी, और आपके इन चारों CIRCLE का रेडियस कितना आया? सात। तो four into pi into seven square, चार CIRCLE हैं तो चार बार इंटू और सारों का रेडियस सात ही है, तो four into pi into seven square आप कर देंगे तो आपको चारों CIRCLE का एरिया मिल जाएगा। और इन चारों CIRCLE के एरिया को जब आप सात सौ चौरासी में से घटा दोगे तब आपको आंसर भी मिल जाएगा, बाकी बचे वाली चीज़ का जो स्क्वायर में बचा हुआ है। ठीक है, आपको four into pi into seven square करने पे पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन जब आप रखेंगे तो आपको छः सौ सोलह मिलेगा, और सात सौ चौरासी में से जब आप छः सौ सोलह घटाएंगे तब आपको एक सौ अड़सठ मिल जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आइए आप। देखिए ये भी क्वेश्चन कुछ इसी टाइप का है। आपको एक स्क्वायर दिया है और इसकी लेंथ आपको निकालनी है। तो पहले तो मैं देख रहा हूँ कि ए बी सी डी एक स्क्वायर है, सारों की लेंथ है चौदह। ए बी सी डी, अगर मैं A B C D square की बात करूं तो मेरे को सारों की लेंथ कितनी मिल रही है? चौदह। तो मेरे स्क्वायर का area, A B C D square का एरिया कितना हो गया? Fourteen square equal to one ninety six. A B C D का पूरा एरिया आ गया मेरे पास वन नाइन्टी सिक्स। अब मुझे शेडेड का निकालना है, तो मुझे, मेरे को दिखने में लग रहा है कि ये एक सेक्टर है, ये भी एक सेक्टर है, ये भी एक सेक्टर है और ये भी एक सेक्टर है। चार सेक्टर, चारों का रेडियस सात और थीटा नब्बे, चारों का रेडियस सात और थीटा नब्बे। तो मेरा क्या आ जाएगा? फोर इंटू एक, एक का निकालते हैं हम लोग तो क्या निकलेगा? पाई आर स्क्वायर, थीटा मेरे पास कितना है? नब्बे भागे तीन सौ साठ।
नब्बे से ये कट गया चार, चार से चार कट गया, पाई इंटू सेवन स्क्वायर। आपके इसका, इसका, इसका और इसका मिलाकर कितना आया, पाई इंटू सेवन स्क्वायर। अब देखिए आप टोटल मेरे पास कितना आया था, चौदह का स्क्वायर वन नाइन्टी सिक्स, और वन नाइन्टी सिक्स में से आप फोर्टी नाइन पाई जब घटा देंगे तब आपको आपका आंसर मिल जाएगा। ठीक है, हमें कुछ भी नहीं करना, हमें बस ध्यान देना है सेक्टर कहाँ कहाँ बन रहे हैं। ये मेरा एक सेक्टर है, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा, और हम देख रहे हैं चारों सेक्टर में आर की वैल्यू सात है और थीटा की वैल्यू नब्बे है, तो इसका मतलब चारों सेक्टर का एरिया सेम निकलेगा। तो मैं चार इंटू करके एक सेक्टर का एरिया अपने पास निकाल लिया, आपको पाई इंटू सेवन स्क्वायर मिल गया। और जब मैं स्क्वायर की तरफ ध्यान दिया तो मुझे ये पूरी लेंथ, ये पूरी लेंथ चौदह मिल रही है, ये भी चौदह होगा, ये भी चौदह होगा और ये भी चौदह होगा। तो पूरे स्क्वायर का एरिया कितना हो जाएगा, fourteen square equal to one ninety six. ठीक है, आगे आइए। अगला क्वेश्चन आपको ये शेडेड रीजन निकालना है। तो मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन में भी कुछ यही है। अगर मुझे ओ ए बी का एरिया निकालना होगा तो मेरे आर की वैल्यू होगी इक्कीस और मेरे थीटा की वैल्यू होगी नब्बे। और जब मुझे ओ सी डी का एरिया निकालना होगा तो मेरे आर की वैल्यू होगी चौदह और मेरे थीटा की वैल्यू होगी नब्बे। आप देख रहे हैं थीटा दोनों में सेम है, रेडियस डिफरेंस है। तो इसका मतलब आपको इसका आंसर निकालते वक्त किस चीज़ का ध्यान देना है, pi r square theta upon three sixty degree बड़े वाले का निकला, minus pi r square theta upon three sixty degree छोटे वाले का निकला। और हम देख रहे हैं कि थीटा हमारा सेम है तो pi theta upon three sixty degree मैंने बाहर निकाल दिया और अंदर मैंने r square minus r square रहने दिया। एक आर की लेंथ है इक्कीस तो ये हो गया ट्वेंटी वन स्क्वायर, एक आर की लेंथ है चौदह तो ये हो गया फोर्टीन का स्क्वायर। थीटा की वैल्यू नब्बे दे रखी है, नब्बे बटा तीन सौ साठ करेंगे तो चार आ जाएगा। तो आपके पास आ गया pi by four equal to twenty one square minus fourteen square. और आपको मालूम है A square minus B square twenty one plus fourteen कितना हो गया, चार एक पाँच दो एक तीन, और ट्वेंटी वन माइनस फोर्टीन कितना हो गया, सात। ये आ गया आपके पास थर्टी फाइव इंटू सेवन। अब देखिए आप, पाई को मैंने ट्वेंटी टू बाई सेवन लिख दिया into four plus thirty five into seven, सात से सात कैंसिल, सत्तर और सत्तर आपके पास आ गया सात सौ सत्तर भागे चार, चार भाग देंगे आपको आपका आंसर मिल जाएगा। कुल मिला के हमें इस क्वेश्चन में बस यही ध्यान देना है कि पहले हम बड़े वाले सेक्टर का एरिया निकालेंगे और उसमें से छोटे वाले सेक्टर का एरिया माइनस कर देंगे तो हमें इसका एरिया मिल जाएगा।
सेक्टर हमेशा आपके, अगर यही ट्रायंगल होता तब आपको ओ ए बी का एरिया अगर कोई पूछता तो आप बेस और हाइट को इंटू कर देते, लेकिन वो आपको हमेशा ऐसे करके दे रहा है तो वो आपसे ओ ए बी सेक्टर का एरिया पूछ रहा है। और सेक्टर के एरिया के लिए मेरा फॉर्मूला क्या होता है, pi r square theta upon three sixty degree. ठीक है, आगे आइए अगले क्वेश्चन पे। देखिए अगला क्वेश्चन, इसमें भी आपको शेडेड रीजन निकालना है और ये आपको नब्बे दिया हुआ है। तो मेरे ख्याल से सबसे पहले तो मैं ओ ए डी ट्रायंगल का एरिया निकाल लूँगा और नब्बे डिग्री का है तो ये मेरा बेस, बेस हो गया थ्री पॉइंट फाइव और ये हो गया टू, तो half into two into three point five आप करेंगे तो आपको थ्री पॉइंट फाइव मिल जाएगा इसका एरिया। आपने इसका एरिया निकाल लिया। अब आप बड़े वाले का एरिया निकालिए तो बड़ा वाला जो है मेरा कुछ ये है और इसके लिए मेरी रेडियस कितनी होगी, टू होगी कि थ्री पॉइंट फाइव। तो आप बोलेंगे कि सर पूरा तो ओ ए जा रहा है ना कि ओ डी, तो ओ ए हमारा आर हो गया थ्री पॉइंट फाइव और थीटा हो गया मेरे पास नब्बे। आर और थीटा आपको पता चल गए। आप आराम से ट्रायंगल ओ ए बी का सेक्टर ओ ए बी का एरिया निकाल लीजिए, pi into r square, theta नब्बे है, नब्बे बटा तीन सौ साठ करेंगे तो pi r square by four, और आर की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है, थ्री पॉइंट फाइव। आराम से आप इस सेक्टर का पूरे का एरिया आप निकाल लिए और इस पूरे एरिया में से आपने इस ट्रायंगल का एरिया माइनस कर दिया तो आपके बचे वाले इसका एरिया आ गया। ठीक है, तीन चार चीज़ों से आपको होके गुजरना है और यही चीज़ आपको बताई जा रही है बार बार। आगे आइए, ये क्वेश्चन देखिए आप, आपको डायग्राम कुछ ये दे रखा है सात चौदह और कुछ ये करके, और आपसे पूछ रहा है कि ए बी डी सी का एरिया या जो ये शेडेड रीजन है इसका एरिया क्या होगा, शेडेड रीजन का एरिया क्या होगा, और आपको चालीस सात चौदह ऐसे करके चीज़ें दे रखी हैं। ठीक है, देखिए इस क्वेश्चन को आप, आपको एक CIRCLE ये दे रखा है और एक CIRCLE कुछ ये दे रखा है और आपको ऐसे करके निकाल के इसका एरिया पूछ रहा है। ठीक है, ये आपको 40 दे रखा है, ये आपको 7 दे रखा है और ये पूरा आपको 14 दे रखा है। हमें मालूम है कि इस चीज़ का एरिया अगर हम इनके में से माइनस कर दें सर्कुलर रिंग में से तो हमारा आंसर आ जाएगा। मैं आपका ध्यान पहले ले जाना चाह रहा हूँ इस पर। अगर ये मुझे छोटा आर दिया है और ये बड़ा आर दिया है और मुझसे कोई पूछे इस पूरे का एरिया क्या होगा, तो मैं बोलता हूँ सर बड़े वाले में से आप छोटे वाले को माइनस कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो मैंने भी कुछ यही किया, जो ये CIRCLE मेरे को दोनों दिए गए थे इसमें मैंने अभी इस पे ध्यान नहीं दिया और मैंने इस पूरे का एरिया निकाल लिया। कैसे? छोटे वाले का रेडियस मुझे 7 दे रखा है, बड़े वाले का रेडियस 14, तो pi into fourteen square minus pi into seven square अगर मैं करूँगा तो मेरे पूरे सर्कुलर रिंग का एरिया आ जाएगा। और सर्कुलर रिंग का एरिया मतलब मेरा ये वाला एरिया मेरे पास आ गया। ठीक है, कैसे आया? मैंने बस कुछ नहीं किया, दो CIRCLE है, मेरे को छोटा वाला रेडियस 7 दे रखा है, बड़ा वाला 14, तो बड़े वाले आर की वैल्यू हो गई 14 और छोटे वाले आर की वैल्यू हो गई 7, तो ये हो गया मेरा pi into fourteen square minus pi into seven square और मेरा ये वाला एरिया निकल गया। ठीक है, अब देखिए आप, आपने pi into fourteen square minus pi into seven square करके सर्कुलर रिंग का एरिया निकाल लिया। किस चीज़ का? इस चीज़ का। ठीक, अब देखिए आप, अब मुझे करना क्या है, मुझे केवल ये वाला भाग घटाना है जो मेरा पूरा निकला है, pi into fourteen square minus pi into seven square, ये मेरा क्या निकला, पूरा ये निकला। अब मुझे इसमें से ये वाला भाग घटाना है और इस वाले का एरिया मुझे निकालना है। तो इस वाले का एरिया निकालने के लिए आप क्या करेंगे, मैं इस वाली चीज़ को बाहर निकाल के आपको दिखाता हूँ, आपको समझ में आएगा। देखिए, ये मुझे 40 दिया था, ये मुझे 7 दिया है और ये मुझे 14 दिया है। तो मुझे इस चीज़ का एरिया अगर चाहिए तो मैं ओ ए बी सी डी, मैं क्या करूँगा, मैं सेक्टर ओ डी सी में से सेक्टर ओ ए बी को माइनस कर दूंगा। सेक्टर ओ डी सी का एरिया अगर मुझे निकालना हो तो उसके लिए मेरी आर की वैल्यू होगी चौदह और थीटा की वैल्यू होगी चालीस। और सेक्टर ओ ए बी का एरिया मुझे निकालना हो तो आर की वैल्यू होगी सात और थीटा की वैल्यू होगी चालीस। कोई दिक्कत? तो मैं करूँगा क्या, pi r square theta upon three sixty degree minus pi r square theta upon three sixty degree. दोनों में थीटा मेरा चालीस है तो pi theta upon three sixty degree को मैंने बाहर निकाल दिया और ये आ गया मेरा fourteen square minus seven square. बड़ा वाला आर मेरे पास चौदह है, छोटा वाला आर मेरे पास सात। थीटा की वैल्यू चालीस, जीरो से zero cancel, pi by nine. तो आपका आंसर आ गया pi by nine fourteen square minus seven square. और आपके पूरे सर्कुलर रिंग का एरिया कितना था, pi into fourteen square minus seven square. तो आपको इस वाले में से ये वाला घटा देना है, आपका आंसर आ जाएगा। और ये सॉल्व करने में आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो हमने क्या किया, हमने जब हमें कुछ ये चीज़ दी गई थी और हमसे कुछ ये वाला एरिया पूछा था, ठीक है, इतना सा एरिया हमसे पूछा है और हमें वैल्यू दे रखी है इसकी सात और इसकी चौदह, ये चौदह है और ये सात। तो मैंने पहले तो क्या किया, सर्कुलर रिंग पूरे इसका एरिया निकाल लिया, पूरे इसका एरिया मैंने निकाल लिया। और वो कैसे निकला, pi r square minus pi r square से। और उसके बाद, उसके बाद मैंने क्या किया, मैंने यहाँ से एक टुकड़ा जो मेरे को दिया गया था, इस टुकड़े में से मैंने इसका एरिया अलग से निकाल लिया, किसका, इस वाले का, और उसको इस पूरे सर्कल वाले एरिया में से माइनस कर दिया, मेरा आंसर आ जाएगा। और ये बताने की मुझे ज़रूरत है नहीं कि अगर आपको ये सात दिया रहे और ये चौदह दिया रहे तो आपको ये एरिया निकालने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आप करेंगे क्या, बड़े वाले में से ये छोटा वाला जो है इसको घटा देंगे और थीटा की वैल्यू आपको चालीस पहले से दे रखी है, छोटा वाला रेडियस आपके पास सात है और बड़ा वाला रेडियस आपके पास चौदह है और सेक्टर का एरिया आपको पता है pi r square theta upon three sixty degree. ठीक है, आइए आगे चलते हैं।
ये क्वेश्चन भी आपका ऐसे ही है, आप बड़े वाले सेक्टर का एरिया निकालेंगे और बड़े वाले सेक्टर के लिए आपका आर हो गया 21, थीटा हो गया आपके पास 30, और छोटे वाले के लिए आपका आर हो गया 7 और थीटा हो गया आपके पास 30। बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस कर दीजिए, आपको इस वाले का एरिया पता चल जाएगा। ठीक, आगे आइए। तो यहाँ तक आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी अब। और अब जो आपके सामने क्वेश्चन आ रहे हैं वो आ रहे हैं circle जो है उसके अंदर कोई ट्रायंगल। तो मैं उसकी तरफ पहुँचने से पहले आपका ध्यान एक तरफ ले जाना चाह रहा हूँ और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे बड़े ध्यान से समझिएगा। मैंने एक circle लिया, इस circle के अंदर एक ट्रायंगल लिया और इस ट्रायंगल के अंदर एक circle लिया, ठीक। और ये circle मेरा इक्विलेटरल ट्रायंगल है, मतलब सारी साइड मेरे पास ए है। अगर circle मेरा बाहर बनता है तो उसे हम कहते हैं सरकम circle, और circle जब मेरा अंदर बनता है तो उसे हम कहते हैं इन circle. और इन circle के लिए अगर मेरा ये पॉइंट है कोई, तो ये वाली लाइन अगर मेरी परपेंडिकुलर खींची जाती है तो इन circle का रेडियस होता है छोटा वाला आर और बड़े वाले circle का होता है बड़ा वाला आर। ठीक है, तो आपने क्या समझा? आपको अगर कभी भी लिखा रहे सरकमस्क्राइब्ड, सरकमस्क्राइब्ड, तो सरकमस्क्राइब्ड मतलब यह हुआ कि ट्रायंगल के ऊपर आपका circle है, और इंस्क्राइब्ड, इंस्क्राइब्ड, तो इंस्क्राइब्ड मतलब हुआ कि ट्रायंगल के अंदर आपका circle है। अब अगर ट्रायंगल के बाहर circle है तो उसके रेडियस को हम लोग कहते हैं सरकम रेडियस। क्या कहते हैं? सरकम रेडियस। और circle अंदर है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? इन रेडियस। ये हो गया आपका इन रेडियस और ये हो गया आपका सरकम रेडियस। अब हमें दोनों को अलग-अलग समझना है और इनके सारे कॉन्सेप्ट को यहीं पे ख़त्म कर देना है। देखिए ये ए, ये ए, ये ए और ये होता है मेरा सरकम रेडियस।
ठीक है, तो आपको डायरेक्ट फार्मूला मैं बता रहा हूँ, इसको अपने दिमाग में रख लीजिए। R equal to A upon root three होता है। ठीक है, मतलब सरकम रेडियस और इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड के बीच में रिलेशन ये होता है। और यही चीज़ अगर आपको कुछ इस तरीके से दी जाए तब आपका कुछ ये होता है इन रेडियस, इसको कहते हैं हम लोग इन रेडियस। और इन रेडियस में आर की वैल्यू होती है, छोटे वाले आर की वैल्यू होती है A upon two root three. बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है ये दोनों, आप अपने दिमाग में इसको बैठा लीजिए। अब हमारे पास बात आती है circum centre, in centre, centroid और ऑर्थो सेंटर, ये क्या होते हैं और इनका क्या मतलब है। सरकम सेंटर वो सर्कल होता है जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर से बनता है। इन सेंटर वो होता है जो एंगल बाइसेक्टर से बनता है। सेंट्रॉइड वो होता है जो मीडियन से बनता है। और ऑर्थो सेंटर वो होता है जो परपेंडिकुलर से बनता है, ना कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर से। जहाँ पे सारे परपेंडिकुलर मिले वो ऑर्थो सेंटर, जहाँ पे सारे मीडियन मिले वो सेंट्रॉइड, जहाँ पे एंगल बाइसेक्टर मिले वो इन सेंटर, और जहाँ पे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मिले वो सरकम सेंटर। अब आइए आप आगे एक चीज़ और, कभी भी आपको अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया हो तो इसकी हाइट जो होती है वो होती है root three upon A, root three A upon two, और इसका एरिया होता है root three by four A square. ये दो चीज़ आपको अपने दिमाग में रखनी है इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए। ए हो गई हमारी साइड, ठीक है। अब देखिए आप, अगर मेरा ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो हमारे इक्विलेटरल ट्रायंगल में ऑर्थो सेंटर, सरकम सेंटर, सेंट्रॉइड और इन सेंटर, ये सारी चीज़ों का पॉइंट एक ही होता है। तो इसका मतलब ये हो गया बड़ा वाला आर और ये हो गया छोटा वाला आर। बड़ा वाला आर क्या होता है? सरकम रेडियस, और छोटा वाला आर क्या होता है? इन रेडियस। आपको मालूम ही है कि ये सारे बड़े आर होंगे, ये छोटा आर और ये छोटा आर होगा। तो आपको मैं क्या किस तरफ ले जाना चाह रहा हूँ वो देखिए आप। इस पॉइंट से यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे ये सारे हो गए बड़े आर, और इसी पॉइंट से ये, ये और ये, ये हो गए मेरे छोटे आर। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं। अब आप अगर बहुत ध्यान से देखेंगे तो मैं आपको एक चीज़ बताने की कोशिश कर रहा हूँ। A B C D E F, और ये पॉइंट है ओ। तो आपको समझना है कि ए ओ और ओ डी का रेशियो जो है वो टू रेशियो वन है। तो इसका मतलब बड़े वाले आर और छोटे वाले आर के बीच में रेशियो कितना होता है, टू रेशियो वन। याद रखिएगा ये चीज़, ठीक है। और बाकी मैंने आपको बता ही दिया है कि बड़े वाले आर की वैल्यू होती है ए अपॉन रूट थ्री, जो मेरा सरकम रेडियस कहलाता है। सरकम मतलब CIRCLE बाहर है, और आर की वैल्यू होती है A upon two root three, जो मेरा इन रेडियस कहलाता है, ठीक है। अब देखिए आपको सवाल कैसे पूछा जाएगा। देखिए सवाल की तरफ, आपको एक इक्विलेटरल ट्रायंगल दे रखा है जिसकी साइड 24 दे रखी है और इसके अंदर एक CIRCLE है। तो CIRCLE का एरिया निकाल कर बाकी बचे का एरिया क्या होगा। तो क्वेश्चन आपको ये दे रखा है कि आपको एक इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया है, इसके अंदर एक CIRCLE दिया है और इक्विलेटरल ट्रायंगल की लेंथ दे रखी है 24। तो इसका मतलब ए की वैल्यू कितनी दे दी, 24। इन CIRCLE है मतलब छोटा वाला रेडियस, are की वैल्यू मैंने आपको कितनी बताई थी, A upon two root three. तो ये आ जाएगा आपका ट्वेल्व अपॉन रूट थ्री, छोटे वाले आर की वैल्यू आ गई। अब आप देखिए आपको ए की वैल्यू 24 मिल गई और छोटे वाले आर की वैल्यू मिल गई ट्वेल्व अपॉन रूट थ्री, और ट्वेल्व अपॉन रूट थ्री को आप करेंगे तो रूट थ्री ऊपर जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा फोर रूट थ्री, ठीक है। ट्वेल्व अपॉन रूट थ्री में आप रूट थ्री का इंटू करेंगे तो आपको रूट थ्री ऊपर भी मिलेगा और ये हो जाएगा थ्री फोर या ट्वेल्व, फोर रूट थ्री। तो आपको ए की लेंथ पता चल गई 24 और आर की लेंथ पता चल गई फोर रूट थ्री। अब आपसे क्वेश्चन पूछा है शेडेड रीजन। तो देखिए शेडेड रीजन हमारा ये, ये और ये है। तो मैं बड़े वाले ट्रायंगल के एरिया में से CIRCLE का एरिया माइनस कर दूंगा तो मेरा आंसर आ जाएगा। CIRCLE के एरिया के लिए मुझे रेडियस पता है फोर रूट थ्री, तो मैं pi into four root three का स्क्वायर अगर कर दूं तो मेरा इसका एरिया आ जाएगा। एरिया ऑफ CIRCLE आ गया मेरे पास ए वन, ठीक है। और पूरे ट्रायंगल का एरिया मेरे पास निकालना है तो ए टू होगा, और मुझे मालूम है अगर ए की वैल्यू 24 है तो मेरे ट्रायंगल, इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, root three by four into A square. A की वैल्यू 24 है, यहाँ पे रख दीजिए तो आपको मिल जाएगा root three by four into twenty four into twenty four, और आपका ट्रायंगल का एरिया आ जाएगा। ट्रायंगल के एरिया में से CIRCLE का एरिया माइनस कर दीजिए, आपका आंसर आ गया फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स टू जा twelve, thirty four, one forty four, one forty four root three आपका ये आया, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट पाई आपका ये आया। तो आपका आंसर आ जाएगा, वही चीज़ यहाँ पे बताई गई है, ठीक है। देखिए आपके छोटे वाले आर की वैल्यू फोर रूट थ्री आई, एरिया ऑफ इन circle निकाला पाई आर स्क्वायर करके, और एरिया ऑफ ट्रायंगल निकाला root three by four side square करके, दोनों को माइनस किया, आंसर आ गया। अब आइए अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपको दे रखा है, CIRCLE बाहर है, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया है जिसका CIRCLE बाहर है और उसका रेडियस चार है, तो आपको शेडेड रीजन का एरिया निकालना है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन क्या है, आपको एक CIRCLE दिया है और इस CIRCLE के अंदर एक ट्रायंगल दिया है और ये वाला एरिया आपको निकालना है, और आपको बड़ा वाला CIRCLE दिया है, तो इसका मतलब आपका रेडियस कुछ ये होगा और इसकी लेंथ कितनी दे रखी है, चार चार चार। मुझे मालूम है बड़े वाले आर और ए के बीच में रिलेशन क्या होता है, ए अपॉन रूट थ्री। तो मैंने रूट थ्री में फोर का इंटू किया, ए की वैल्यू कितनी आ गई, फोर रूट थ्री। तो इसका मतलब मेरे इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड कितनी है, four root three, four root three और फोर रूट थ्री। कोई दिक्कत? तो आपका ये क्वेश्चन देखिए अब किसमें बदल गया, ये CIRCLE, ये ट्रायंगल, ये चार, ये चार, ये चार और ये मेरा सेंटर है। मुझे मालूम है अगर ये साठ है, क्योंकि ट्रायंगल के हर एंगल साठ के होते हैं, तो इसका मतलब ये अगर साठ है तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, एक सौ बीस। कोई दिक्कत? मैंने, मुझे मालूम है कि किसी भी CIRCLE में सेंटर से जो एंगल बनता है उसका आधा होता है ऊपर वाला, मतलब अगर ये साठ होगा तो ये होगा तीस। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि अगर ये साठ है तो ये कितना होना चाहिए, एक सौ बीस, क्योंकि दोनों सेम आर्क पे मौजूद हैं। तो आपका ये क्वेश्चन अब किसमें बदल गया, देखिए एक सौ बीस, ठीक है, ये आपको चार दे रखा है और ये आपको चार दे रखा है। अब मुझसे इसका एरिया पूछ रहा है, मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसका मतलब ये आपको सेगमेंट पूछ रहा है। मान लीजिए ये आपका है ओ ए बी सी, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले ओ ए सी बी ओ का एरिया निकालूंगा। किससे, रेडियस चार से और थीटा 120 से। कौन सा फॉर्मूला लगा के, pi r square theta upon three sixty degree लगा के। मेरे ओ ए सी बी ओ का एरिया आ गया। अब मैं इस वाले एरिया में से, मेरे को आर की वैल्यू और थीटा की वैल्यू दी हुई है, मैं आराम से निकाल सकता हूँ। अब मैं ओ ए सी बी ओ में से क्या घटाऊंगा, minus O A B triangle का एरिया घटा दूंगा। और ओ ए बी का ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, देखिए ये आपको चार दिया है, ये आपको चार दिया है और ये 120 दिया है। तो मेरा ये क्वेश्चन कुछ इस टाइप से है, ये चार चार एक सौ बीस और आपको इसका एरिया निकालना है। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले pi into four square into एक सौ बीस अपॉन तीन सौ साठ करके इस पूरे का एरिया निकाल लिया, minus half r square, r कितना है फोर, फोर स्क्वायर और साइन वन ट्वेंटी आ गया आपके पास। साइन वन ट्वेंटी की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री बाय टू। अब आप इसको सॉल्व करिए, आपको इसका एरिया पता चल जाएगा, क्योंकि आप बड़े वाले सेक्टर में से ट्रायंगल का एरिया माइनस कर दिए हैं। ठीक है, कोई दिक्कत? तो यही क्वेश्चन था जो आपने देख लिया। आगे देखिए, इस वाले में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है इस क्वेश्चन को। आपको इसमें रेडियस पाँच दे रखा है, क्वेश्चन में साफ-साफ इसने बोल रखा है रेडियस पाँच दे रखा है। तो इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि आपका ये पाँच है, ये पाँच है, ये पाँच है, ये पाँच है, ये पाँच है और ये पाँच है। हर एक circle पाँच पाँच सेंटीमीटर का है। तो हम देख रहे हैं ए सी की पूरी लेंथ कितनी हो गई दस, ए बी की पूरी लेंथ कितनी हो गई दस और बी सी की पूरी लेंथ कितनी हो गई दस। तीनों दस हैं, तो इसका मतलब ए बी सी मेरा क्या है, इक्विलेटरल ट्रायंगल, और इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड कितनी हो गई दस, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया कितना हो जाएगा root three by four into A square, तो ये हो गया टेन का स्क्वायर। आपने क्या किया, पूरे ट्रायंगल का एरिया निकाल लिया। आपने पूरे ट्रायंगल का एरिया निकाल लिया, किससे, आपने पूरे ट्रायंगल का एरिया निकाल लिया root three by four into ten square से। अब मुझे शेडेड रीजन का निकालना है, इसका मतलब मुझे इन तीन सेक्टरों को माइनस करना होगा ट्रायंगल में से, तभी जाके मेरा इसका एरिया निकलेगा। और इन तीनों सेक्टर के लिए मेरा रेडियस पाँच है और थीटा मेरे पास साठ है तीनों के लिए। तो मैं क्या करूँगा, Three into three into pi into R, R की वैल्यू कितनी है, five square into sixty pi R square theta upon three sixty degree. Zero से जीरो कैंसिल, थ्री सिक्स जा एटीन, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, फाइव फाइव जा twenty five by two pi. हमारा आया तीनों सेक्टर का एरिया, इस वाले का तीनों को मैंने निकाल लिया twenty five by two pi. अब मैं इसे कितने में से माइनस कर दूंगा, root three by four into hundred में से मैं twenty five pi by two को माइनस कर दूंगा, मेरा आंसर आ जाएगा। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे आइए, अगला क्वेश्चन आपके पास जो दे रहा है ये भी क्वेश्चन अच्छा है, इसे आप समझिए। इस बार आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल नहीं दिया है, एक राइट एंगल ट्रायंगल आपको दे दिया गया है और इस राइट एंगल ट्रायंगल का इसके अंदर एक circle है और इस राइट एंगल ट्रायंगल की एक साइड छः दे रखी है और एक साइड दस दे रखी है और आपसे पूछ रहा है circle का एरिया निकालो, find the area of circle. तो circle के एरिया के लिए मुझे रेडियस पता करना होगा और मुझे मालूम है कभी भी कोई चीज़ अंदर रहती है तो उसका रेडियस कुछ ऐसे गिरता है। तो ये सारे के सारे रेडियस हो गए मेरे आर, ठीक। और अगर ये छः है ये दस है तो पाइथागोरस थ्योरम से ये आठ हो जाएगा, ये आठ हो गया, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैंने तीन ट्रायंगल बना दिए इसके अंदर, एक ट्रायंगल ये, एक ट्रायंगल ये और एक ट्रायंगल ये, और यहाँ पे नाम दे दिया ओ, इसको नाम दे देते हैं ए बी सी। अब आपसे कोई पूछे area of triangle A B C क्या होगा, तो राइट एंगल ट्रायंगल है तो मेरा परपेंडिकुलर छः है और बेस आठ है, तो half into six into eight मतलब चौबीस, चौबीस मेरे पूरे ट्रायंगल का एरिया आ गया, ठीक है। अब मुझे ये बताइए क्या ये चौबीस जो है ये area O A B plus B O C plus A O C के बराबर नहीं है? अगर ये तीन ट्रायंगल मैं लूँ O A B, B O C और ए ओ सी, तो इन तीनों ट्रायंगल का एरिया मिला के मेरे ए बी सी का एरिया निकलेगा, ठीक है। तो देखिए आपका क्वेश्चन किस में बदल गया।
तो आपको 24 मिला था। अब मैं सबसे पहले इस ट्रायंगल के ऊपर जाता हूँ और इस ट्रायंगल का एरिया मुझे निकालना हो तो ये मेरा परपेंडिकुलर आर है और ये मेरा छः है, तो इस ट्रायंगल का एरिया कितना हो जाएगा, half into six R, base into height. अब आते हैं हम इस वाले ट्रायंगल पे। इस वाले ट्रायंगल का एरिया कितना हो जाएगा, हाफ इंटू एट आर, और इस वाले ट्रायंगल का एरिया कितना हो जाएगा, हाफ इंटू टेन आर। आई बात मेरी समझ में? और हाफ आर अगर आप बाहर निकालेंगे तो आपको मिलेगा twenty four equal to half R बाहर निकाल दिए, आठ छः चौदह, चौदह और दस चौबीस, ठीक है, चौबीस से चौबीस कैंसिल, are की वैल्यू आ गई टू, रेडियस आ गया आपके पास दो। क्या रेडियस दो आया है, देखते हैं हम लोग। देखिए रेडियस दो आया। अब बस आप क्या करिए, आपको शेडेड रीजन का एरिया निकालना है। तो आपने पूरे ट्रायंगल का एरिया कितना निकाला था, चौबीस, और circle के एरिया के लिए पाई आर स्क्वायर करेंगे, आर की वैल्यू आपने निकाल ली, तो ये हो गया चौबीस माइनस पाई इंटू are की वैल्यू टू थी, तो ये हो गया फोर पाई। तो twenty four minus four pi आपका आंसर आ गया। अब आप पाई की वैल्यू इसमें पुट कर दीजिए, आपको आपका आंसर मिल जाएगा। ठीक है, आते हैं अब हम लोग अंतिम क्वेश्चन पे और उसके बाद आज का लेक्चर हम लोग समेटने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन अच्छा है, बड़े ध्यान से आप समझिएगा इस क्वेश्चन को। आपको एक A B C D trapezium दे रखा है, ठीक है, और इसमें एंगल बी सी डी की लेंथ साठ दे रखी है और आपको एक लेंथ ए बी और बी सी, ए बी और बी सी आपको सात दे रखे हैं और डी ई की लेंथ आपको चार दे रखी है, ठीक है, और आपसे पूछ रहा है कि शेडेड रीजन का एरिया आप निकालो। ठीक है, मेरी बात बड़े ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन बहुत अच्छा है ये। आपको एक ट्रेपीजियम दिया हुआ है कुछ इस तरीके का, ठीक है, और ये आपको साठ दे रखा है, ये सात दे रखा है, ये सात दे रखा है और ये चार दे रखा है। ठीक, कोई दिक्कत आपको यहाँ तक?
और क्वेश्चन में क्या बोला है ये भी देख लेते हैं हम लोग। A B C D trapezium है, ए बी डी सी के पैरेलल है, एंगल बी सी डी 90 है और बी ई एफ सी एक सेक्टर है, सेक्टर है, ए बी और बी सी की लेंथ 7 है और आपको ये सब चीज़ें सामने बता रखी हैं और आपको एरिया निकालने को कह रहा है शेडेड रीजन का। तो देखिए आप, क्वेश्चन बहुत अच्छा है ये वाला। ये 60, ये 7, ये 7, ये 4। अगर ये मेरा एक सेक्टर है, जो इन्होंने क्वेश्चन में कहा कि ये मेरा एक सेक्टर है, तो अगर ये 7 होगा तो ये भी 7 होगा, ठीक है। आपको इतनी चीज़ें पता चल गई। अब मैं क्या करता हूँ, ध्यान से समझिएगा। मैंने यहाँ से एक परपेंडिकुलर खींच दिया और इस परपेंडिकुलर को मैंने नाम दे दिया एच। अब आप मेरी बात ध्यान से समझिए, इस वाले पॉइंट, इस वाले पॉइंट और इस वाले पॉइंट को मैं ओ ए बी नाम दे देता हूँ, मान लीजिए। तो ट्रायंगल ओ ए बी में एच और 7 के बीच में 60 डिग्री से रिलेशन कौन देगा? 60 के सामने एच परपेंडिकुलर है और 7 हाइपोटेन्यूज है, तो साइन 60 की वैल्यू होती है root three by two equal to H upon seven. तो आपके एच की वैल्यू कितनी आ गई, seven root three upon two. Height आपकी आ गई seven root three upon two. इतनी चीज़ें आपको पता चल गई तो मेरा, मेरे ख्याल से आपको आंसर मिल गया। देखिए कैसे। अब देखिए आप, सबसे पहले मैं क्या करूँगा, ए बी ओ डी का एरिया निकालूंगा और ए बी ओ डी मेरा ट्रेपिजियम है। ट्रेपिजियम का एरिया क्या होता है, half into sum of the parallel side. एक पैरेलल साइड 7 है और एक पैरेलल साइड 11 है, तो 7 प्लस 11 sum of the parallel side into height. Height मेरे पास कितनी आई थी, seven root three upon two. आपके ए बी ओ डी का एरिया आ गया, मतलब आपने पूरे ट्रेपिजियम का एरिया निकाल दिया। अब मैं इसमें से ओ बी सी सेक्टर के एरिया को माइनस कर दूंगा, जो मेरा ये है।
और ओ बी सी के सेक्टर का एरिया निकालने के लिए मेरे पास रेडियस कितना है सात और मेरे पास थीटा कितना है साठ। तो मेरा ये क्या हो जाएगा, pi into seven square into sixty upon three sixty, pi r square theta upon three sixty degree आपका ये आंसर आ गया। अब ओ बी सी को आप ए बी ओ डी के एरिया में से घटा देंगे तो आपका इस वाली चीज़ का एरिया आ जाएगा जो इसने क्वेश्चन में पूछा है। तो ट्रेपिजियम की साइड से आपने हाइट निकाली और हाइट निकाल के आपने ट्रेपिजियम का एरिया निकाला और ट्रेपिजियम के एरिया में से आपने ओ बी सी सेक्टर के एरिया को माइनस कर दिया, आपका आंसर आ गया। ठीक है, यही क्वेश्चन था आपका जो आपने यहाँ पे समझ लिया। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन एक और है, इसको भी आप देख लीजिए, बहुत आसान क्वेश्चन है ये। आपको तीन साइडें दे रखी हैं, चौदह, अड़तालीस और पचास, और तीनों के बीच में छोटा-छोटा आर्क मार रखा है और आपको शेडेड रीजन का एरिया निकालना है। तो देखिए आप क्वेश्चन को, चौदह, अड़तालीस और पचास, ठीक है, और ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल नहीं है, ये चीज़ आपको दी गई है। ठीक है, मैंने अपनी सहूलियत के लिए इसको थीटा वन मान लिया, इसको थीटा टू मान लिया और इसको थीटा थ्री मान लिया, क्योंकि मुझे तीनों एंगल नहीं पता है। ठीक है, आपको मालूम है कि किसी भी ट्रायंगल की अगर मुझे तीनों साइड पता हो, किसी भी ट्रायंगल की मुझे तीनों साइड पता हो तो उसका एरिया हम लोग किससे निकालते हैं, हीरोज़ फार्मूला से। और हीरोज़ फार्मूला क्या कहता है कि सबसे पहले आप एस निकालिए, जो तीनों साइड को प्लस करके उसका आधा करने पे निकलता है, और जैसे ही आपका एस निकलेगा उसके बाद आप एरिया निकालेंगे किससे, S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी से। ठीक है, तो आपके यहाँ के क्वेश्चन में जो ये दिया गया है चौदह, अड़तालीस और पचास, इसमें पहले आप एस निकालेंगे और फिर अंडर रूट में S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी करेंगे तो आपको एरिया मिल जाएगा किसका, इस ट्रायंगल का पूरा एरिया। देखिए ट्रायंगल का पूरा एरिया कैसे निकाला है, चौ अड़तालीस पचास चौदह को प्लस किया, आधा किया छप्पन आया, छप्पन छप्पन को अड़तालीस में से घटाया आठ, पचास में से घटाया छः और चौदह में से घटाया बयालीस, और उसके बाद उसका अंडर रूट करके तीन सौ छत्तीस निकाल दिया। इसका मतलब इस पूरे का एरिया कितना आ गया, तीन सौ छत्तीस। आगे देखिए, अब मैं आपका ध्यान ले जा रहा हूँ, हमें ट्रायंगल का एरिया पता चल गया 336 और हमें ये तीनों एंगल दिए हुए हैं, कोई भी 90 डिग्री नहीं है। ये थीटा वन है, ये थीटा टू है और ये थीटा थ्री है, ठीक। और हर आर्क की लेंथ भी इन्होंने क्वेश्चन में बता रखी है पाँच सेंटीमीटर। मतलब जो आपका CIRCLE है या जो आपका ट्रायंगल है, उस ट्रायंगल में जो आपने आर्क काटे हैं, हर आर्क की लेंथ कितनी है, पाँच पाँच, ठीक है। और आपको ये दे रखा था चौदह, अड़तालीस और पचास, जिससे आपने टोटल एरिया निकाल लिया था तीन सौ छत्तीस, जो मैंने आपको बता दिया। अब देखिए आप, कोई भी एंगल आपको पता नहीं है तो इसका मतलब मैं तीनों एंगल को ले लेता हूँ, एक को ले लेता हूँ एक्स, एक को ले लेता हूँ वाई और एक को ले लेता हूँ जेड, ठीक है। तो इस वाले सेक्टर का एरिया निकालने के लिए मेरे पास थीटा क्या है, एक्स, और मेरे पास रेडियस क्या है, पाँच। इस वाले थीटा को निकालने के लिए मेरे पास थीटा क्या है, वाई, रेडियस क्या है, पाँच। इस वाले थीटा को निकालने के लिए मेरे पास थीटा क्या है, जेड, और रेडियस क्या है, पाँच। तो तीनों को मैं जोड़ देता हूँ और जोड़ूँगा तो मेरे को क्या मिलेगा, देखिए pi r square theta upon three sixty degree होता है मेरा सर, सर्किट का। और तीनों के लिए मेरे को थीटा एक बार एक्स रखना है, एक बार वाई रखना है, एक बार जेड रखना है, और रेडियस मेरे को तीनों बार पाँच रखना है जो मुझे दिया गया है। तो मैंने क्या किया, pi r square upon three sixty को तो बाहर निकाल दिया, क्योंकि मेरा तीनों में रेडियस यही है। तो अंदर मेरे पास क्या आ जाएगा, x plus y plus z, जो उनका थीटा है। Pi r square three sixty degree बाहर निकलेगा, पहले वाले का थीटा एक्स है, दूसरे वाले का वाई और तीसरे वाले का जेड। और हमें मालूम है इन तीनों का मिला के कितना होता है, एक सौ अस्सी। तीनों एंगल मिला के कितने होते हैं, एक सौ अस्सी। तो आपका आंसर मेरे ख्याल से आ गया pi into five square into एक सौ अस्सी भागे तीन सौ साठ। ये गया दो से, आपका आ गया twenty five pi by two. इसको आप तीन सौ छत्तीस में से जब twenty five pi by two को घटा देंगे तब आपको उसका एरिया मिल जाएगा जो उसमें पूछा गया है। देखिए समझ गए आप? इन्होंने जो क्वेश्चन किया, मान लीजिए इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी कर सकते थे, ये ए है, ये बी है और ये सी है, ठीक है, और सबकी लेंथ मेरी पाँच है, पाँच है, पाँच है, पाँच है, पाँच है, पाँच है। तो मैंने क्या किया, pi into five square upon three sixty ले लिया, क्योंकि तीनों का रेडियस यही है। पहले वाले का ए है एंगल, दूसरे वाले का बी है और तीसरे वाले का सी है। तीनों को मैंने जोड़ा, A plus B plus C की वैल्यू कितनी होती है, एक सौ अस्सी। आपका आंसर आ गया और यही कुछ क्वेश्चन है, देखिए, ठीक है। तो आपको twenty five pi by two मिला, उसको तीन सौ छत्तीस में से आप घटा देंगे, आपको आपका आंसर आ जाएगा। तो हमने कुछ बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन यहाँ पे किए और आशा करता हूँ आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। एरिया रिलेटेड टू सर्कल के सारे क्वेश्चन आपने देख लिए और आपको अब समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आंसर निकालना है। बहुत जल्दी ही हम लोग टेंजेंट के ऊपर क्वेश्चन लाएंगे, तब तक आप इस चैप्टर को अच्छे से कंप्लीट करिए और तभी टेंजेंट की तरफ बढ़िएगा। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।